साथियों नमस्कार। और मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के MPPSC Mains के Result को लेकर कुछ अपडेट मेरे पास है, जिसको आपसे साझा करने के लिए यहाँ पर उपस्थित हैं। आप देखें कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं एक न्यूज़पेपर दैनिक भास्कर की कटिंग है। 31 दिसंबर की तिथि है, आज वर्ष का अंत है। और मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग, जैसा कि आयोग ने कहा था कि भाई हम दिसंबर में फाइनल Result जारी कर देंगे, कुछ नहीं तो मेंस का Result तो आ ही जाएगा, संभावना है, ईश्वर करे कि रात तक मेंस का Result आ जाए, परंतु ऐसा दिखाई नहीं देता। अब यहाँ पर हम देखें कि जो न्यूज़पेपर ने छापा है, इसमें मैं अपनी कोई भी एक्स्ट्रा पॉइंट नहीं लेना चाहूँगा, न्यूज़पेपर ने जो छापा है आप उसको देख सकते हैं। राज्य सेवा मुख्य परीक्षा 2019 Result की पांचवी डेडलाइन का आज आखिरी दिन, फिर भी नहीं है तय। अब देखो, पांच डेडलाइन दी थी आयोग ने। देखिए पांचवी जो डेडलाइन थी उसका अंतिम दिन 31 दिसंबर है, है ना। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पहली डेडलाइन जो है आपको अप्रैल 2021 में, कोरोना दो 2021 में जो दूसरी लहर आई थी उसकी वजह से टल गया। दूसरी डेडलाइन जुलाई में आई, वैल्यूएशन नहीं हो पाया इसलिए टल गया। तीसरी डेडलाइन अगस्त में आई, ओबीसी रिजर्वेशन का मामला था। चौथी डेडलाइन में भी ओबीसी आरक्षण का मामला कोर्ट में टल गया। पांचवी डेडलाइन आयोग अभी भी Result का दावा नहीं कर रहा। अब संभावना ये है कि पीएससी प्रबंधन 5 फरवरी तक हर हाल में Result जारी करने की बात कर रहा है। फिर से मैं आपको यहाँ पर जो है MPPSC चेयरमैन सर का जो है स्टेटमेंट आपको पढ़ के सुना देता हूं, जो लिखा है, राज्य सेवा परीक्षा 2019 की मुख्य परीक्षा का Result एक सप्ताह में कभी भी जारी हो जाएगा। कोविड तो वजह रहा ही है, ओबीसी आरक्षण से लेकर अन्य कई तकनीकी मुद्दे रहे जिनसे Result रुका, लेकिन अब तैयार है, जल्द जारी करेंगे। डॉक्टर राजेश लाल जी मेहरा, चेयरमैन MPPSC. इसके साथ ये तो तय हो जाता है कि Result जो है आपका आपको देखने के लिए मिल जाएगा दो चार दिनों के अंदर में, लेकिन आगे क्या करें? तो बेटे आगे आप जो मुख्य परीक्षा में चयनित होंगे वे विद्यार्थी साक्षात्कार के लिए सतत प्रयासरत रहें, तैयारी करें। आज से ही अगर आपको लग रहा है आप अपीयर हो सकते हैं मेंस में, आपने अच्छा नंबर का मेंस अटेम्प्ट किया था, आपके सिलेक्शन के चांसेस हैं, पर्सनालिटी डेवलपमेंट की चीज़ें करने लगे, मॉक अगर आप प्लान करते हैं तो मॉक के लिए तैयारी करें, और ये सारी चीज़ें जो साक्षात्कार के लिए ज़रूरी है वो सारी चीज़ें आप स्टार्ट कर दें, है ना। क्योंकि पर्सनालिटी का डेवलपमेंट एक दिन में नहीं होता, व्यक्तित्व का विकास एक दिन में नहीं होता, धीरे धीरे उस पर असर डाला जाता है। कुछ चीज़ें हम सुधार सकते हैं कम समय में, कुछ चीज़ें में हमें समय लगता है। तो साक्षात्कार की तिथि जल्दी नज़दीक आपको मिलेगी, हो सकता है कि डेढ़ से दो महीने एक महीने के बीच में आपके साक्षात्कार प्रारंभ हो जाए, है ना। तो उसके लिए आप तैयार रहें। वे विद्यार्थी जो कि प्री के Result का वेट कर रहे हैं, उनके लिए भी मैं कहना चाहूँगा कि प्रारंभिक परीक्षा का जो Result है, जैसे ही मेंस का Result आता है, मैंने प्रीवियस वीडियो में कहा था कि 10 से 15 दिनों में प्री का भी Result आ जाएगा, तो आपके लिए भी बेहतरीन अवसर है मुख्य परीक्षा में अपीयर होने का। आप सतत तैयारी करें, निरंतर करें। अब आप सोचेंगे कि सर मेंस की जो प्रिपरेशन है, है ना, अब हम प्री में निकल गए 20 के और हमारे सामने 21 का प्री पुनः खड़ा है अप्रैल में, फिर मेंस जो है उसमें किस तरीके से करें। तो अभी भी 24 अप्रैल का प्री बहुत दूर है, 110 दिन के आसपास है। प्री प्लस मेंस को लेकर चलिए और मेजर फोकस आप अगर मेंस में अपीयर हो रहे हैं, अगर 2020 का प्री निकल रहा है तो आप मेंस पर फोकस रखिए, क्योंकि सिलेक्शन आपको मेंस ही दिलाएगा, है ना। पूरी तरीके से समर्पित हो, कोर जीएस के Subject अच्छे से करें, बाद के जो तीन पेपर हैं उनको पूरी तरीके से बोनस तरीके से अच्छे से करें कि जिसमें कि आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर गेन कर पाएँ, जिसमें विशेषकर हिंदी की बात हो, निबंध की बात हो या आपका एथिक्स, दार्शनिक, दर्शन शास्त्र, समाजशास्त्र वाला जो पेपर है उसकी बात हो, है ना। तो इनमें प्रैक्टिस करें, अधिक से अधिक लेखन करें, राइटिंग प्रैक्टिस करें, टाइम कंज्यूमिंग करें, फ्लो चार्ट्स का अच्छा यूज करें और एनालिटिकल जो है उत्तर लिखने का प्रयास करें। प्रस्तावना एवं निष्कर्ष, इन दोनों पर फोकस करें। आप मेरे कोर्सेज देख सकते हैं, मैंने आंसर राइटिंग प्रोग्राम उस पर कराए हुए हैं। एमपी ज्योग्राफी का विशेषकर पूरा कोर्स है, एंशिएंट हिस्ट्री का पूरा कोर्स है, जो आपको मेरी प्रोफाइल पर प्लस कोर्स में मिलेगा अकेडमी पर। अभी भी अगर आप प्लस कोर्स में एनरोल होना चाहते हैं, मैं मध्य प्रदेश के इतिहास का प्री प्लस मेंस का कोर्स लॉन्च कर रहा हूँ डेली आंसर राइटिंग प्रोग्राम के साथ, तो आप उसमें भी जुड़ सकते हैं। पाँच जनवरी से वो कोर्स लॉन्च होगा, उसके लिए प्लस का सब्सक्रिप्शन आपको लेना होगा, जो कि आप मेरा रेफरल कोड यूज़ करके ले सकते हैं, अर्जुन लाइव। ये रेफरल कोड आपको एडिशनल टेन परसेंट का डिस्काउंट भी दिलाता है। अभी बहुत अच्छा अवसर है बेटे, कोई भी किसी भी चीज़ की कमी मत होने दीजिए, सकारात्मक नज़रिए से आगे बढ़िए। 2022 का वर्ष बहुत ही लाभदायक होने वाला है, भर्तियों का वर्ष है, Result का वर्ष है। सकारात्मक होकर जो पिछले समय में जो हमने गतिविधियां की 19, 20, 21 जैसा हमारा निकला, उसकी पूरी भरपाई 2022 करेगा। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ मैं आपको ये संदेश देना चाहूँगा कि अडिग रहें, अटल रहें और अपने लक्ष्य के प्रति समर्पित रहें। बहुत बहुत शुभकामनाएं आपके उज्जवल भविष्य की। वीडियो को जरूर लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद।